जय जगन्नाथ, भारत माता की। कल मैं प्रभु राम की नगरी अयोध्या में था। वहां रामलला और अयोध्या वासियों के दर्शन किए। आज यहां महाप्रभु जगन्नाथ की धरती पर हूं। आपके आशीर्वाद लेने के लिए आया हूं। आज हमारे रामलला भव्य मंदिर में विराजमान है। ये आपको मालूम है ये भव्य राम मंदिर कैसे बना है? किसने बनाया? किसने बनाया? किसने बनाया? किसने बनाया? आपका जवाब गलत है। ये प्रभु रामलला का भव्य मंदिर मोदी ने नहीं, आपके एक वोट ने बनाया। ये आपके एक वोट की ताकत है कि रामलला का भव्य मंदिर बना है। जिसने ये रामलला का मंदिर मतलब 500 साल का इंतजार, इंतजार, 500 साल का इंतजार ये खत्म हुआ। मैं Odisha के सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। भाइयों और बहनों, Odisha में इस बार दो यज्ञ एक साथ हो रहे हैं। एक यज्ञ देश में हिंदुस्तान के लिए मजबूत सरकार बनाने के लिए है और दूसरा यज्ञ Odisha में भाजपा के नेतृत्व वाली मजबूत राज्य सरकार बनाने का है।
और मैं आपके जोश, आपके उत्साह में एक ही भावना देख रहा हूं। Odisha में पहली बार डबल इंजन सरकार। Odisha रे प्रथम थर हेब डबल इंजन सरकार। साथियों, मैं आज Odisha भाजपा को बहुत बहुत बधाई देता हूं। Odisha भाजपा ने Odisha की आकांक्षाओं को, यहां के युवा सपनों को ध्यान में रखते हुए, यहां की बहनों बेटियों के सामर्थ्य को ध्यान में रखते हुए बहुत ही विजनरी संकल्प पत्र जारी किया है। मैनिफेस्टो कल जाहिर किया है। इसमें युवाओं, महिलाओं के लिए रोजगार भी है, इसमें बुजुर्गों के लिए स्वास्थ्य भी है, इसमें Odisha की महान संस्कृति, यहाँ पर पर्यटन के विकास के लिए अहम घोषणाएं भी है। धान किसानों के लिए, केंदु पत्र के लिए भी बीजेपी के संकल्प पत्र में बहुत ही बड़ी घोषणाएं की गई है। और आप तो जानते हैं, बीजेपी जो कहती है वो करके दिखाती है। और इसलिए यहां सरकार बनने के बाद हम पूरी शक्ति से इन घोषणाओं पर अमल करेंगे और ये मोदी की गारंटी है। एहा हेउछि मोदी गारंटी। और लिख लीजिए, चार जून, चार जून पर यहां बीजेडी सरकार की एक्सपायरी डेट लिखी हुई है।
चार जून बीजेडी की एक्सपायरी डेट लिखी हुई है, मान लीजिए। भाइयों बहनों, आज सात मई है, छह मई है, आज छह मई है। छह जून को बीजेपी के मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार तय होगा। दस जून को भुवनेश्वर में बीजेपी के मुख्यमंत्री का शपथ समारोह होगा। और मैं आज आप सबको भाजपा के सरकार के मुख्यमंत्री के शपथ समारोह के लिए निमंत्रण देने आया हूं। भाइयों बहनों, Odisha में बीजेडी अस्त है, कांग्रेस पस्त है और लोग बीजेपी पर आश्वस्त है और सिर्फ भाजपा उम्मीदों का नया सूरज बनकर आई है। Odisha में पहले करीब 50 साल कांग्रेस और फिर 25 साल से बीजेडी सरकार रही है। लेकिन हुआ क्या, Odisha के पास भरपूर पानी भी है, Odisha के पास भरपूर उपजाऊ जमीन भी है, Odisha के पास जमीन के नीचे खनिज का खजाना भी है, इतना लंबा समुद्री तट भी है, बेरहामपुर जैसा ट्रेड सेंटर भी है।
ये तो सिल्क सिटी भी है और खाद्य की राजधानी भी है, यहाँ इतिहास भी है, संस्कृति की धरोहर भी है, सब कुछ है। परमात्मा ने इतना दिया है, इतना दिया है। मैं हर बार कहता हूं, फिर ऐसा क्या हुआ कि इतने अमीर Odisha की, मेरी बात समझना, इतने अमीर Odisha की जनता गरीब रह गई। Odisha अमीर है, जनता गरीब है। इसका जवाब है, ये पाप किसने किया? ये पाप किसने किया? ये पाप किसने किया? इसका जवाब है पहले कांग्रेस और फिर बीजेडी के नेताओं की लूट। Odisha में बीजेडी के छोटे छोटे नेता भी बड़े बड़े बंगले के मालिक हो गए हैं। आखिर क्यों मुख्यमंत्री के इस क्षेत्र से सबसे ज्यादा श्रमिक दादन करते हैं, पलायन करते हैं? आखिर क्यों यहां ज्यादातर अस्पतालों में डॉक्टर के पद खाली है? आखिर क्यों यहां बड़ी संख्या में बच्चे पढ़ाई बीच में छोड़ देते हैं? हिंजिली में पर्याप्त कोल्ड स्टोरेज तक नहीं है, पानी की बेहतर सुविधा नहीं है। साथियों, मोदी ने Odisha के विकास के लिए कभी भी बजट की कमी नहीं रखी। मैं एक आंकड़ा बताता हूं, ये आंकड़ा याद रखोगे आप? जरा सबके सब बताओ, मैं एक आंकड़ा दे तो याद रखोगे? पक्का आंकड़ा है, याद रखोगे? घर घर जाके बताओगे? अगर याद नहीं रहता तो बैठे बैठे लिख लेना, Mobile में टाइप कर देना, ठीक है? देखिए, आप जानते हैं जब केंद्र में 10 साल सोनिया जी की रिमोट कंट्रोल वाली सरकार थी, मनमोहन सिंह जी को प्रधानमंत्री पद पर बिठाया हुआ था, तो उन्होंने सिर्फ Odisha को एक लाख करोड़ रुपया Odisha को दिए थे। दस साल में कितना? दस साल में कितना? जरा याद करके बोलिए, दस साल में कितना? और जोर से बोलिए, दस लाख, दस साल में कितना? और मोदी ने दस साल में कितने दिए बताऊं? बताऊं? याद रखोगे? दस साल में मोदी ने साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा Odisha को दिए। लेकिन साथियों, आप भी जानते हैं, सिर्फ पैसे भेजने से काम नहीं चलता है। यहां पर अच्छी सरकार भी तो चाहिए। ये दिल्ली से आपके लिए पैसा भेजता है, आपके लिए योजनाएं बनाता है, लेकिन बीजेडी सरकार या तो उनको लागू नहीं करती या फिर उन पर अपना स्टिकर लगा देती है, अपना लेबल लगा देती है और ऊपर से लूटपाट करती है। केंद्र सरकार ने जल जीवन मिशन के लिए दस हजार करोड़ रुपए Odisha को दिए। कितने? ऐसा नहीं, आंकड़ा याद रखना पड़ेगा भाई। कितने दिए? दस हजार करोड़। कितने दिए? कितने दिए? उस पैसे का दस हजार करोड़ बीजेडी सरकार ने क्या किया? वो पैसे यहां की सरकार सही से खर्च ही नहीं कर पाई। मोदी गांव में सड़कें बनाने के लिए पैसा भेजता है, लेकिन यहां गांवों में सड़कों की हालत खराब है। मोदी दिल्ली से मुफ्त चावल के लिए पैसे भेजता है, लेकिन बीजेडी सरकार क्या करती है? वो इस योजना पर भी अपनी फोटो चिपका देती है।
मुफ्त चावल का बैग अपने नाम से आपको देती है। ये उनको बेईमानी क्यों करनी पड़ती है? क्योंकि खुद ने कुछ किया ही नहीं है। अगर खुद करते तो मोदी के काम पे खुद की फोटो लगानी पड़ती क्या? लगानी पड़ती क्या? खुद ने कुछ किया ही नहीं। साथियों, मोदी ने पूरे देश में गरीबों को 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की गारंटी दी है। 5 लाख रुपए। भाई जरा इधर ध्यान दीजिए आप लोग। अरे लोग तो अब आ रहे हैं, क्या करेंगे भाई, ये तो लोगों का उत्साह है, आएंगे, अब क्या करेंगे, मुझे आगे जाना है। देश भर में 6 करोड़ से ज्यादा लोग ये मुफ्त इलाज का लाभ ले चुके हैं, लेकिन इसका Odisha के आप लोगों को कोई लाभ नहीं मिला, क्योंकि बीजेडी सरकार ने आयुष्मान भारत योजना को यहां लागू ही नहीं होने दिया। उनको लगता है लोग बीमार रहे तो रहे, मुझे क्या, ऐसा सोचने वाली यहां सरकार। इतना ही नहीं, ऐसे में जो साथी काम के लिए दूसरे राज्य गए हैं, उनको वहां मुफ्त इलाज नहीं मिल पाता। इसकी गुनहगार कौन है? इसकी गुनहगार कौन है? यहां इसकी गुनहगार कौन है? यहां की बीजेडी सरकार। कौन है गुनहगार? कौन है गुनहगार? कौन है गुनहगार? अब तो मोदी ने एक और गारंटी दी है, दस जून को भुवनेश्वर में जैसे ही बीजेपी का मुख्यमंत्री शपथ लेगा, उसी दिन आप सब में जो गरीब परिवार के लोग हैं उनको पांच लाख रुपया मुफ्त इलाज का काम शुरू हो जाएगा। और जो सत्तर साल से ऊपर के हमारे बुजुर्ग भाई बहन हैं उनको भी किसी भी परिवार से हो, किसी भी जाति से हो, किसी भी समाज से हो, आपके घर में सत्तर से ऊपर के जो भी है, हर एक का इलाज का खर्चा अब आपको नहीं, ये भगवान जगन्नाथ का बेटा करेगा, मोदी करेगा, मोदी। और इससे बुजुर्गों का ही नहीं, परिवार के युवाओं का भी फायदा होगा। उन्हें अपने माता-पिता के इलाज की चिंता से मुक्ति मिलेगी। अब आपके माता-पिता की चिंता मोदी करेगा, अपने बच्चों की चिंता आप करना, ठीक है? इसके लिए यहां Odisha में भी भाजपा सरकार बनना बहुत जरूरी है। साथियों, आज Odisha में जो सरकार है उसे महिलाओं के हितों की परवाह ही नहीं है। एक काम करिए भाई एसपीजी वाले, ये दो छोटे-छोटे बच्चे चित्र लेके आए हैं, वो एक नौजवान लेके आया है, ये जरा ले लीजिए भाई, और पीछे अपना अता पता लिख दीजिए, मैं चिट्ठी भेजूंगा आपको। पीछे अपना नाम पता लिख दीजिए। आपका ये प्यार, आपका ये आशीर्वाद, ये हमारा Odisha तो कला का धाम है, कलाकारों का स्वर्ग है ये। आप दे दीजिए हमारे एसपीजी को, मैं जरूर जाके देखूंगा। बच्चे, आपका जो प्यार है ना, वो मेरी बहुत बड़ी पूंजी है। शाबाश, इतना प्यार से आप लोग रात रात जग करके बनाते हैं सारी चीजें। हाँ, वो बच्ची से भी ले लीजिए भाई, उधर उस नौजवान से ले लीजिए। अरे उधर से देखो भाई एसपीजी। हाँ, देखिए इधर हमारी मां का चित्र लेके आई है एक बहन, उनसे भी ले लीजिए भाई, वो दो तीन लोग हैं वहां। आप सब अपना अता पता लिख दीजिए, मैं आपको चिट्ठी लिखूंगा और मैं उड़िया में चिट्ठी लिखूंगा। मैं आपके मुख्यमंत्री जैसा नहीं हूं, मैं तो आपके दिलों में राज करता हूं। मुझ पर तो जगन्नाथ भगवान के आशीर्वाद है। देखिए उधर से भी एक नौजवान से ले लीजिए भाई, ये इतने प्यार से बना लगा के लाए हैं, मैं इनको मना नहीं कर सकता जी। शाबाश। अभी अब और किसी के पास रह गया है तो मुझे डाक में भेज देना, ठीक है? बोलिए भारत माता की, भारत माता की, Odisha के कलाकारों की, Odisha के लोगों की मेहनत की, Odisha के लोगों के प्यार की। शाबाश। देखिए केंद्र सरकार हर गर्भवती महिला को 6000 रुपया की आर्थिक मदद दे रही है। जो प्रेग्नेंट वुमेन है ना, गर्भवती माताएं हैं, उनको मोदी सरकार 6000 रुपया भी देती है, ताकि उसके गर्भ में स्वस्थ बच्चा, उसको पोषण मिले। आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि Odisha सरकार ने यहां इतनी पवित्र योजना, माताओं बहनों की सेवा करने की योजना, अरे भगवान जगन्नाथ प्रसन्न हो जाए ऐसी पूजा, लेकिन ये बीजेडी सरकार ने उस पर भी ताला लगा दिया, लागू नहीं की भाई। कोई मां ये बीजेडी वालों को माफ करेगी क्या? Odisha की कोई माता ये बीजेडी वालों को माफ करेगी क्या? साथियों, वहीं भाजपा सरकार महिला सशक्तिकरण के लिए प्रतिबद्ध है। Odisha बीजेपी की सुभद्रा योजना आपको पता नहीं होगा, बाद में बताएंगे लोग। ये बहुत महत्वपूर्ण योजना ये Odisha बीजेपी वाले लेके आए हैं।
सुभद्रा योजना ये महिला सशक्तिकरण योजना है। यहां महिलाओं को आर्थिक रूप से मजबूत करेगी। Odisha बीजेपी ने यहां स्वयं सहायता समूह की 25 लाख बहनों बेटियों को लखपति दीदी बनाने का संकल्प किया है। बिहार Odisha के गांव में 25 लाख लखपति दीदी भाई, अरे ताली बजाओ, इससे बड़ा काम क्या हो सकता है। जो बुजुर्ग महिलाएं हैं, बेसहारा सहारा है, उन्हें भी अलग से आर्थिक मदद दी जाएगी। साथियों, भाजपा ने बहुत गौरव से Odisha की मिट्टी में जन्मी, गर्व करना, Odisha की मिट्टी में जन्मी Odisha की बेटी को देश का सबसे बड़ा पद दिया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। कोई Odisha का नागरिक है जिसको गर्व होगा कि नहीं होगा? इससे बड़े गर्व की और कोई बात हो सकती है क्या? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी, ये मेरा सौभाग्य है कि वो मुझे लगातार Odisha के विकास के लिए बहुत बारीक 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 चीजें बताती हैं और मुझे भी लगता है कि द्रौपदी मुर्मू जी के मार्गदर्शन में मैं भी Odisha के लिए बहुत कुछ कर पाऊंगा। ये दिल्ली में ये भगवान जगन्नाथ का बेटा जो बैठा है ना, वो जरूर काम करेगा। जब यहां Odisha में ओडिया संस्कृति को जीने वाला, जब तक ये बहुत जरूरी है, Odisha में ओडिया संस्कृति को समझने वाला, ओडिया संस्कृति को जीने वाला, ओडिया संस्कृति पर गर्व करने वाला, ओडिया संस्कृति के लिए समर्पित बीजेपी का मुख्यमंत्री बनेगा तो आपकी समस्याओं का तेजी से समाधान होगा। और इसलिए भाजपा का मुख्यमंत्री, भाजपा की सरकार, इसका शपथ समारोह होना चाहिए और आप सबको शपथ समारोह में आना चाहिए।
Odisha के नौजवानों में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। मैंने तो देखा है, मैं तो गुजरात का रहने वाला हूं और मेरा सूरत, वो तो आप दो कदम चलोगे तो कोई उनको उड़िया भाषी वाला मिल जाएगा। यहाँ बहुत लोग होंगे जिनके परिवार वाले उड़िया सूरत में रहते होंगे, बहुत से लोग होंगे। और मैंने उनके काम को देखा है, उनकी मेहनत को देखा है, इनकी शक्ति को जाना है और इसलिए मुझे विश्वास है ये मेरे उड़िया के नौजवान, मैं उनको अगर मौका मिल जाए तो Odisha को देश का नंबर वन राज्य बना सकते। और बीजे भाजपा को सरकार बनाने का मोह ऐसा नहीं जी, मैं आपको गारंटी देता हूं, एक बार हमें सेवा करने का मौका दीजिए, पांच साल में मैं मेरे Odisha को देश का नंबर वन बना के दूंगा।